सुप्रभात बच्चों, कैसे हो आप? उम्मीद करती हूँ आप अच्छे होंगे। आज हम आपकी पाठ्य पुस्तक रिमझिम से पाठ चार, मन करता है के बारे में पढ़ेंगे। बच्चों, ये जो कविता है, ये बहुत ही अच्छी और रोचक कविता है। इसमें क्या है, एक छोटे से बच्चे के मन के जो भाव हैं, उसके जो मन में अलग अलग विचार आ रहे हैं, उसके बारे में ये कविता है। और कविता का नाम क्या है? मन करता है। और कविता किसने लिखी है बच्चों? ये कविता सुरेंद्र विक्रम जी ने लिखी है। इसके जो रचयिता हैं वो है सुरेंद्र विक्रम जी। तो सुरेंद्र विक्रम जी ने अपने मन के विचार मतलब एक छोटे से बच्चे के मन में जो अलग अलग तरह के विचार आते हैं, उनको बहुत ही सुंदर तरीके से इस कविता के माध्यम से हमें बताया है। तो चलो बच्चों, हम कविता पढ़ना शुरू करते हैं। बच्चों, अब हम अपनी पाठ्य पुस्तक रिमझिम से ये जो कविता है, मन करता है, पढ़ना शुरू करेंगे। तो बच्चों, क्या है देखो कविता में? मन करता है सूरज बनकर आसमान में दौड़ लगाऊँ, मन करता है चंदा बनकर सब तारों पर अकड़ दिखाऊँ, मन करता है बाबा बनकर घर में सब पर धौंस जमाऊं, मन करता है पापा बनकर मैं भी अपनी मूछ बढ़ाऊं, मन करता है तितली बनकर दूर दूर उड़ता जाऊँ, मन करता है कोयल बनकर मीठे मीठे बोल सुनाऊं। मन करता है चिड़िया बनकर चीची चूचू शोर मचाऊं, मन करता है चरखी लेकर पीली लाल पतंग उड़ाऊं। तो किसने लिखी है? मैंने बताया ना अभी आपको, सुरेंद्र विक्रम जी ने ये कविता लिखी है। ठीक है बच्चों, चलिए हम दोबारा इसको पाठ का बच्चों, मैं आपको अब इस कविता के माध्यम से एक छोटे बच्चे के दिल में, मन में जो अलग अलग तरह के विचार आ रहे हैं, उसका कभी कुछ बनने का मन कर रहा है, कभी कुछ बनने का मन कर रहा है, तो उसके बारे में मैं आपको बताऊंगी। तो इसमें क्या है, एक ये छोटा सा बच्चा है और बच्चे है जिसके मन, बच्चों जो ये छोटा सा बच्चा है इसके मन में अलग अलग तरह के विचार आ रहे हैं। तो वो क्या क्या उसके मन में विचार आ रहे हैं हम आपको ये बताएंगे। क्या मन कर रहा है उसका? मन करता है सूरज बनकर आसमान में दौड़ लगाओ। मतलब कभी उसका मन क्या कर रहा है, छोटे से बच्चे के मन में बहुत बहुत अलग अलग तरह के विचार आ रहे हैं, तो बच्चा जब बच्चा जो सुबह उठता है तो वो देखता है कि सुबह सूरज पूरब दिशा से उड़ रहा है, उग रहा है और फिर क्या है, शाम को पश्चिम दिशा में जा कर के छिप जाता है। तो जो वो ये बच्चा है उसके मन में ये विचार आते हैं कि सूरज सुबह से शाम तक आसमान में पूरब से लेकर के पश्चिम तक दौड़ लगाता रहता है और उस आसमान में सुबह से लेकर शाम तक दौड़ लगाता रहता है। इसलिए बच्चे के मन में आसमान में भी उसका उसका मन भी आसमान में दौड़ लगाने के लिए कर रहा है। सुबह से शाम तक वो बच्चा चाह रहा है कि मैं भी सूरज की तरह आस पूरब से लेकर के पश्चिम तक दौड़ लगाऊँ। ठीक है? फिर बच्चे का मन क्या कर रहा है? मन करता है चंदा बनकर सब तारों पर अकड़ दिखाऊँ। अब क्या मन कर रहा है उसका? अब बच्चे का मन क्या कर रहा है कि जब रात में फिर रात, जब बच्चा फिर रात को देखता है तो रात में वो क्या देखता है? आसमान में बहुत सारे छोटे छोटे तारे देखता है और चाँद देखता है। जो चाँद होता है वो क्या होता है? बहुत चमकीला होता है। जो चाँद की रोशनी होती है वो बहुत ज़्यादा होती है और तारों की रोशनी कम होती है। तारे कैसे करते हैं? छोटे छोटे तारे जो टिम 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 करते रहते हैं। और चाँद कैसा होता है? उसमें बड़ा होता है, बड़ा होता है तो चाँद क्या होता है? चाँद की चमक तारों से ज़्यादा होती है, चाँद चाँद की रोशनी ज़्यादा होती है और तारों तारों की रोशनी कम कम होती है। तो क्या करता है वो? वो सोचता है कि आसमान में जो छोटे छोटे तारे हैं और चाँद बड़ा है तो वो भी, वो सोचता है कि रात के समय चाँद भी तारों पर अपनी अकड़ दिखाता होगा, मतलब अपनी अकड़ दिखाता है वो। ठीक है? अब बच्चा घर में आ जाता है अपने, फिर क्या करता है उसका? मन करता है बाबा बनकर, बाबा यानी कि दादाजी बनकर। अब बच्चे का मन क्या कर रहा है? मन करता है बाबा बनकर घर में सब पर धौंस जमाऊं। अब बच्चे का मन क्या कर रहा है? बच्चे का मन कर रहा है कि मैं भी अपने दादाजी की तरह, मतलब जो घर में दादाजी होते हैं, जो बड़े बुज़ुर्ग होते हैं, तो वो क्या होते हैं, वो अपने अपने घर को अपने हिसाब से, अपने जो जो काम होते हैं वो अपने हिसाब से करवाना चाहते हैं कि सारा सब लोग जितने भी घर के लोग हैं वो सारा काम मेरे हिसाब से करें। तो क्या कहते हैं, वो कभी कभी डांट करके, कभी प्यार से, कभी रौब से तो अपना सारा घर का काम करवा लेते हैं और अपनी सारी बात मनवा लेते हैं जो बड़े लोग होते हैं घर में। ठीक है? तो सब लोग उसके जो बड़े, जो घर में जितने भी सदस्य होते हैं, जो सबसे घर में बड़ा होता है, तो क्या कहते हैं, उसका आदर आदर करते हैं, उसकी हर एक बात को मानते हैं। तो अब बच्चे के मन में विचार आता है कि यदि मैं भी दादा होता तो मैं मैं भी अपने घर में सब पर के, मतलब मैं भी घर के जितने भी लोग हैं सब मुझ पर, मैं सब पर अपना हुक्म चलाता और सब मेरी बात आसानी से मान लेते। मेरा जो भी मन करता, जो भी मेरा मन करने को करता, वो मैं सब कर लेता। तो उसका मन क्या करता है, बच्चे का मन, उसका मन दादा बनने का भी करने करने लग जाता है। वो कहता है कि मैं भी अपने घर में दादा बन जाऊँ और दादाजी दादाजी की बातें सभी मानते हैं तो मेरी बात भी सब, अब सब मानते ठीक है? अब उसके मन में क्या मन कर रहा है उसका? मन करता है पापा बनकर मैं भी अपनी मूछ बढ़ाऊं। अब बच्चों, आपको पता है आपके पापा घर में सबके पापा की मूछें होती है बड़ी बड़ी तो अब उसका मन कर रहा है कि मैं भी अब घर में दादाजी के बाद सब लोग पापा का ही कहना मानते हैं। जो पापा होते हैं तो वो बोलता है कि मैं भी अपने पापा की तरह मतलब मेरी भी, मैं भी अपने पापा की तरह सबके ऊपर अपनी बात मनवाता। पापा का भी अलग ही रौब होता है, पापा की हर एक बात सब घर के सदस्य मानते हैं तो वो कहता है, काश मैं भी पापा होता तो मेरी भी सब लोग अपने, मेरी भी सारे बात मानते लोग। मन करता है पापा बनकर मैं भी अपनी मूछ बढ़ाऊं। अब बच्चे का मन क्या कर रहा है? मैंने अभी आपको बताया ना, बच्चे का मन कर रहा है कि मैं, मेरे पापा पापा का एक अलग ही रौब होता है, पापा की मूछें होती है तो वो कहता है, काश मैं भी पापा बन जाता और मैं भी अपनी बड़ी बड़ी मूछें बढ़ा लेता। ठीक है, इसलिए सब लोग मेरा मेरा भी रौब होता। अब उसका मन क्या कर रहा है? मन करता है तितली बनकर दूर दूर उड़ता जाऊँ। अब उसका मन क्या कर रहा है? काश मैं भी तितली होता और मैं भी क्या हाँ दूर दूर तक उड़ता जाता। जो तितली होती है उसको कोई रोकने टोकने वाला नहीं होता ना। जो ये पक्षी जो आसमान में जो तितलियाँ उड़ती हैं वो कहीं भी चली जाती है, बागों में घूमती रहती है, फूलों पर मंडराती रहती है, पर उनको कोई रोकता है? उनको कोई नहीं रोकता। तो वो कहता है कि काश तितली की तरह मेरे भी मेरे भी पंख होते और मैं दूर दूर तक उड़ता जाता मतलब कोई मुझे रोकने टोकने वाला नहीं होता और मैं दूर दूर तक उड़ पाता और किसी के साथ भी खेल पाता, मुझे कोई मना नहीं करते खेलने के लिए। तो मैं कहाँ तो मैं भी तब बच्चे का मन तितली बनने को करता है। ठीक है बच्चों? अब क्या कर रहा है उसका मन? मन करता है कोयल बनकर मीठे मीठे बोल सुनाओ। अब बच्चे का मन क्या कर रहा है? काश मेरी आवाज़ भी बहुत मीठी होती, जो कोयल की आवाज़ होती है वो बहुत मीठी होती है ना। आपने कक्कू वाले पार्ट में पढ़ी थी, मैंने कोयल के बारे में बताया था आपको कक्कू वाले पार्ट में। तो अब क्या मन कर रहा है उसका? उसका मन कर रहा है कि काश मेरी मेरी आवाज़ भी कोयल की तरह मीठी होती तो मैं भी सबको अपने मीठे मीठे वचनों से, अपनी मीठी मीठी बातों से सब सुन, अपनी मीठे मीठी बोल सबको सुनाता और मीठा मीठा गा गा करके, गाने गा करके या कुछ भी बोल करके सबका मन बहलाता और सबको अपनी बातें सुनाता। तो मैं काश मैं कोयल की तरह तो इसलिए बच्चे का मन कोयल बनने को कर रहा है।
बच्चों, अभी मैंने आपको कोयल के बारे में बताया ना, आपको पता है कोयल कैसी होती है? कोयल की आवाज़ बहुत मीठी होती है, उसको सबको सुनने में अच्छी लगती है और जो जो कोयल होती है वो सबके मन को भाती है मतलब उसको, उसके मन की जो उसकी आवाज़ होती है वो सबको बहुत अच्छी लगती है, ठीक है? इसलिए उस बच्चे का मन कोयल बनने को कर रहा था। अब क्या कर रहा है बच्चे का मन? मन करता है चिड़िया बनकर ची ची चू चू शोर मचाऊं। अब बच्चे का मन क्या कर रहा है? उस बच्चे का मन कर रहा है कि काश मैं भी चिड़िया बन जाता। चिड़िया हमेशा शोर मचाती है। आपने सुबह सुबह उठा है, सुना है? चिड़िया पेड़ों पर इधर उधर घूम घूम करके शोर मचाती रहती है, ची ची चू चू ची ची चू चू। तो कोई उनको रोकता है, मना करता है उनको कि मत शोर करो, तुम चुप हो जाओ? कोई नहीं बोलता ना चिड़िया को। सब लोग चिड़िया को देखते हैं, खुश होते हैं उसको देख करके। और इस तरह चिड़िया क्या होती है, चीची चूचू का शोर मचाती रहती है। यदि बच्चे, यदि कोई बच्चा शोर मचाता है तो सब उसको डांटते हैं ना पूरे परिवार वाले कि चुप हो जाओ, चुप हो जाओ, शोर मत करो, सब उसको बोलते हैं। तो इसलिए बच्चे का मन क्या कर रहा है, बच्चे का मन कर रहा है कि बच्चे का मन कर रहा है कि काश मैं भी चिड़िया होता और मैं खूब शोर मचाता, खूब इधर उधर खूब घूम घूम के शोर मचाता और मुझे भी कोई रोकने टोकने वाला, मुझे भी कुछ कोई कुछ नहीं कहता, मुझे भी कोई शोर मचाने से नहीं नहीं रोकता। और इसलिए बच्चे का मन क्या कर रहा है, चिड़िया बनने को कर रहा है। अब देखो, मन करता है चरखी लेकर पीली लाल पतंग उड़ाऊं। अब बच्चे का मन क्या कर रहा है, बच्चे का मन कर रहा है कि मेरे पास भी बहुत सारी पतंगें होती, पीली लाल पतंग होती और मैं क्या करता, मैं उसको आसमान में उड़ा देता, आसमान में उड़ाता रहता और चरखी के साथ उसको दूर तक उड़ा करके ले जाता। मुझे भी कोई मना नहीं करता पतंग उड़ाने से, तो मैं भी पतंग उड़ाता रहता और खुश होता रहता। इसलिए बच्चे का मन अलग अलग तरह से अलग अलग उसके मन में विचार आ रहे हैं। कभी उसका मन अब क्या कर रहा है, चिड़िया बनने के लिए क्या कर रहा था वो, चिड़िया बनने का कर रहा है, कभी कोयल बनने का कर रहा है, कभी पतंग बनने का कर रहा है, कभी उसका मन पापा बनने का कर रहा है, कभी दादाजी बनने का कर रहा है, कभी तारे बनने का कर रहा है, नहीं सॉरी, कभी चाँद बनने का कर रहा है और कभी सूरज बनने का मन कर रहा है। इसलिए उसका मन अलग अलग तरह से अलग अलग उसके मन में विचार आ रहे हैं कि काश मैं ये बन जाता, काश मैं ये बन जाता तो मैं ऐसे अपना रौब जमाता, मैं ऐसे अपना रौब जमाता। और उसके मन के विचारों को इस कविता में बहुत सुंदर ढंग से प्रस्तुत किया गया है। चलो बच्चों, हम कविता पढ़ना शुरू करते हैं। बच्चों, अब हम अपनी पाठ्य पुस्तक रिमझिम से ये जो कविता है मन करता है पढ़ना शुरू करेंगे। तो बच्चों क्या है देखो कविता में, मन करता है सूरज बनकर आसमान में दौड़ लगाऊँ, मन करता है चंदा बनकर सब तारों पर अकड़ दिखाऊं।
मन करता है बाबा बनकर घर में सब पर धौंस जमाऊं। मन करता है पापा बनकर मैं भी अपनी मूछ बढ़ाऊं। मन करता है तितली बनकर दूर दूर उड़ता जाऊँ। मन करता है कोयल बनकर मीठे मीठे बोल सुनाऊं। मन करता है चिड़िया बनकर चीची चूचू शोर मचाऊं। मन करता है चरखी लेकर पीली लाल पतंग उड़ाऊं। तो किसने लिखी है? मैंने बताया ना अभी आपको, सुरेंद्र विक्रम जी ने ये कविता लिखी है। ठीक है बच्चों, चलिए हम दोबारा इसको पाठ का बच्चों, मैं आपको अब इस कविता के माध्यम से एक छोटे बच्चे के दिल में, मन में जो अलग अलग तरह के विचार आ रहे हैं, उसका कभी कुछ बनने का मन कर रहा है, कभी कुछ बनने का मन कर रहा है तो उसके बारे में मैं आपको बताऊंगी। तो इसमें क्या है, एक ये छोटा सा बच्चा है और बच्चे है जिसके मन बच्चों, जो ये छोटा सा बच्चा है, इसके मन में अलग अलग तरह के विचार आ रहे हैं। तो वो क्या क्या उसके मन में विचार आ रहे हैं, हम आपको ये बताएंगे। क्या मन कर रहा है उसका? मन करता है सूरज बनकर आसमान में दौड़ लगाओ। मतलब कभी उसका मन क्या कर रहा है, छोटे से बच्चे के मन में बहुत बहुत अलग अलग तरह के विचार आ रहे हैं। तो बच्चा, जब बच्चा जो सुबह उठता है तो वो देखता है कि सुबह सूरज पूरब दिशा से उड़ रहा है, उग रहा है, और फिर क्या है, शाम को पश्चिम दिशा में जा कर के छिप जाता है। तो जो वो ये बच्चा है उसके मन में ये विचार आते हैं कि सूरज सुबह से शाम तक आसमान में पूरब से लेकर के पश्चिम तक दौड़ लगाता रहता है और उस आसमान में सुबह से लेकर शाम तक दौड़ लगाता रहता है। इसलिए बच्चे के मन में आसमान में भी उसका उसका मन भी आसमान में दौड़ लगाने के लिए कर रहा है। सुबह से शाम तक वो बच्चा चाह रहा है कि मैं भी सूरज की तरह आस पूरब से लेकर के पश्चिम तक दौड़ लगाऊं। ठीक है, फिर बच्चे का मन क्या कर रहा है? मन करता है चंदा बनकर सब तारों पर अकड़ दिखाऊं। अब क्या मन कर रहा है उसका? अब बच्चे का मन क्या कर रहा है कि जब रात में फिर रात, जब बच्चा फिर रात को देखता है तो रात में वो क्या देखता है? आसमान में बहुत सारे छोटे छोटे तारे देखता है और चांद देखता है। जो चांद होता है वो क्या होता है? बहुत चमकीला होता है। जो चांद की रोशनी होती है वो बहुत ज़्यादा होती है और तारों की रोशनी कम होती है। तारे कैसे करते हैं? छोटे छोटे तारे जो टिम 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 करते रहते हैं। और चांद कैसा होता है? उसमें बड़ा होता है, बड़ा होता है तो चांद क्या होता है? चांद की चमक तारों से ज़्यादा होती है, चांद चांद की रोशनी ज़्यादा होती है और तारों तारों की रोशनी कम कम होती है। तो क्या करता है वो?
वो सोचता है कि आसमान में जो छोटे छोटे तारे हैं और चाँद बड़ा है तो वो भी, वो सोचता है कि रात के समय चाँद भी तारों पर अपनी अकड़ दिखाता होगा मतलब अपनी अकड़ दिखाता है वो। ठीक है? अब बच्चा घर में आ जाता है अपने, फिर क्या करता है उसका? मन करता है बाबा बनकर, बाबा यानी कि दादाजी बनकर। अब बच्चे का मन क्या कर रहा है? मन करता है बाबा बनकर घर में सब पर धौस जमाऊं। अब बच्चे का मन क्या कर रहा है? बच्चे का मन कर रहा है कि मैं भी अपने दादाजी की तरह मतलब जो घर में दादाजी होते हैं, जो बड़े बुज़ुर्ग होते हैं तो वो क्या होते हैं? वो अपने अपने घर को अपने हिसाब से, अपने जो जो काम होते हैं वो अपने हिसाब से करवाना चाहते हैं कि सारा सब लोग जितने भी घर के लोग हैं वो सारा काम मेरे हिसाब से करें। तो क्या कहते हैं, वो कभी कभी डांट करके, कभी प्यार से, कभी रौब से तो अपना सारा घर का काम करवा लेते हैं और अपनी सारी बात मनवा लेते हैं जो बड़े लोग होते हैं घर में। ठीक है? तो सब लोग उसके जो बड़े, जो घर में जितने भी सदस्य होते हैं, जो सबसे घर में बड़ा होता है तो क्या कहते हैं, उसका आदर आदर करते हैं, उसकी हर एक बात को मानते हैं। तो अब बच्चे के मन में विचार आता है कि यदि मैं भी दादा होता तो मैं मैं भी अपने घर में सब पर के मतलब मैं भी घर के जितने भी लोग हैं सब मुझ पर, मैं सब पर अपना हुक्म चलाता और सब मेरी बात आसानी से मान लेते। मेरा जो भी मन करता, जो भी मेरा मन करने को करता, वो मैं सब कर लेता। तो उसका मन क्या करता है, बच्चे का मन, उसका मन दादा बनने का भी करने करने लग जाता है। वो कहता है कि मैं भी अपने घर में दादा बन जाऊँ और दादाजी दादाजी की बातें सभी मानते हैं तो मेरी बात भी सब, अब सब मानते ठीक है? अब उसके मन में क्या मन कर रहा है उसका? मन करता है पापा बनकर मैं भी अपनी मूछ बढ़ाऊं। अब बच्चों, आपको पता है आपके पापा घर में सबके पापा की मूछें होती है बड़ी बड़ी तो अब उसका मन कर रहा है कि मैं भी अब घर में दादाजी के बाद सब लोग पापा का ही कहना मानते हैं। जो पापा होते हैं तो वो बोलता है कि मैं भी अपने पापा की तरह मतलब मेरी भी, मैं भी अपने पापा की तरह सबके ऊपर अपनी बात मनवाता। पापा का भी अलग ही रौब होता है, पापा की हर एक बात सब घर के सदस्य मानते हैं। तो वो कहता है, काश मैं भी पापा होता तो मेरी भी सब लोग अपने, मेरी भी सारे बात मानते लोग। मन करता है पापा बनकर मैं भी अपनी मूछ बढ़ाऊं। अब बच्चे का मन क्या कर रहा है, मैंने अभी आपको बताया ना, बच्चे का मन कर रहा है कि मैं, मेरे पापा पापा का एक अलग ही रौब होता है, पापा की मूछें होती है, तो वो कहता है काश मैं भी पापा बन जाता और मैं भी अपनी बड़ी बड़ी मूछें बढ़ा लेता। ठीक है, इसलिए सब लोग मेरा मैं, मेरा भी रौब होता। अब उसका मन क्या कर रहा है, मन करता है तितली बनकर दूर दूर उड़ता जाऊँ। अब उसका मन क्या कर रहा है, काश मैं भी तितली होता और मैं भी क्या हाँ दूर दूर तक उड़ता जाता। जो तितली होती है उसको कोई रोकने टोकने वाला नहीं होता ना।
जो ये पक्षी जो आसमान में जो तितलियाँ उड़ती हैं, वो कहीं भी चली जाती है, बागों में घूमती रहती है, फूलों पर मंडराती रहती है, पर उनको कोई रोकता है? उनको कोई नहीं रोकता। तो वो कहता है कि काश तितली की तरह मेरे भी मेरे भी पंख होते और मैं दूर दूर तक उड़ता जाता मतलब कोई मुझे रोकने टोकने वाला नहीं होता और मैं दूर दूर तक उड़ पाता और किसी के साथ भी खेल पाता, मुझे कोई मना नहीं करते खेलने के लिए। तो मैं कहाँ तो मैं भी तब बच्चे का मन तितली बनने को करता है। ठीक है बच्चों? अब क्या कर रहा है उसका मन? मन करता है कोयल बनकर मीठे मीठे बोल सुनाओ। अब बच्चे का मन क्या कर रहा है? काश मेरी आवाज़ भी बहुत मीठी होती, जो कोयल की आवाज़ होती है वो बहुत मीठी होती है ना। आपने कक्कू वाले पार्ट में पढ़ी थी, मैंने कोयल के बारे में बताया था आपको कक्कू वाले पार्ट में। तो अब क्या मन कर रहा है उसका? उसका मन कर रहा है कि काश मेरी मेरी आवाज़ भी कोयल की तरह मीठी होती तो मैं भी सबको अपने मीठे मीठे वचनों से, अपनी मीठी मीठी बातों से सब सुन, अपनी मीठी मीठी बोल सबको सुनाता और मीठा मीठा गा गा करके, गाने गा करके या कुछ भी बोल करके सबका मन बहलाता और सबको अपनी बातें सुनाता। तो मैं काश मैं कोयल की तरह तो इसलिए बच्चे का मन कोयल बनने को कर रहा है। बच्चों, अभी मैंने आपको कोयल के बारे में बताया ना, आपको पता है कोयल कैसी होती है? कोयल की आवाज़ बहुत मीठी होती है, उसको सबको सुनने में अच्छी लगती है और जो जो कोयल होती है वो सबके मन को भाती है मतलब उसको, उसके मन की जो उसकी आवाज़ होती है वो सबको बहुत अच्छी लगती है, ठीक है? इसलिए उस बच्चे का मन कोयल बनने को कर रहा था। अब क्या कर रहा है बच्चे का मन? मन करता है चिड़िया बनकर ची ची चू चू शोर मचाऊं। अब बच्चे का मन क्या कर रहा है? उस बच्चे का मन कर रहा है कि काश मैं भी चिड़िया बन जाता। चिड़िया हमेशा शोर मचाती है। आपने सुबह सुबह उठा है, सुना है? चिड़िया पेड़ों पर इधर उधर घूम घूम करके शोर मचाती रहती है, ची ची चू चू ची ची चू चू। तो कोई उनको रोकता है, मना करता है उनको कि मत शोर करो तुम, चुप हो जाओ? कोई नहीं बोलता ना चिड़िया को। सब लोग चिड़िया को देखते हैं, खुश होते हैं उसको देख करके। और इस तरह चिड़िया क्या होती है, चीची चूचू का शोर मचाती रहती है। यदि बच्चे, यदि कोई बच्चा शोर मचाता है तो सब उसको डांटते हैं ना पूरे परिवार वाले कि चुप हो जाओ, चुप हो जाओ, शोर मत करो, सब उसको बोलते हैं। तो इसलिए बच्चे का मन क्या कर रहा है, बच्चे का मन कर रहा है कि बच्चे का मन कर रहा है कि काश मैं भी चिड़िया होता और मैं खूब शोर मचाता, खूब इधर उधर खूब घूम घूम के शोर मचाता और मुझे भी कोई रोकने टोकने वाला, मुझे भी कुछ कोई कुछ नहीं कहता, मुझे भी कोई शोर मचाने से नहीं नहीं रोकता। और इसलिए बच्चे का मन क्या कर रहा है, चिड़िया बनने को कर रहा है। अब देखो, मन करता है चरखी लेकर पीली लाल पतंग उड़ाऊं। अब बच्चे का मन क्या कर रहा है, बच्चे का मन कर रहा है कि मेरे पास भी बहुत सारी पतंगें होती, पीली लाल पतंग होती और मैं क्या करता, मैं उसको आसमान में उड़ा देता, आसमान में उड़ाता रहता और चरखी के साथ उसको दूर तक उड़ा करके ले जाता। मुझे भी कोई मना नहीं करता पतंग उड़ाने से तो मैं भी पतंग उड़ाता रहता और खुश होता रहता। इसलिए बच्चे का मन अलग अलग तरह से अलग अलग उसके मन में विचार आ रहे हैं। कभी उसका मन अब क्या कर रहा है, चिड़िया बनने के लिए क्या कर रहा था वो, चिड़िया बनने का कर रहा है, कभी कोयल बनने का कर रहा है, कभी पतंग बनने का कर रहा है, कभी उसका मन पापा बनने का कर रहा है, कभी दादाजी बनने का कर रहा है, कभी तारे बनने का कर रहा है, नहीं सॉरी, कभी चाँद बनने का कर रहा है और कभी सूरज बनने का मन कर रहा है। इसलिए उसका मन अलग अलग तरह से अलग अलग उसके मन में विचार आ रहे हैं कि काश मैं ये बन जाता, काश मैं ये बन जाता तो मैं ऐसे अपना रौब जमाता, मैं ऐसे अपना रौब जमाता। और उसके मन के विचारों को इस कविता में बहुत सुंदर ढंग से प्रस्तुत किया गया है। बच्चों, अब देखो हम ये आपके पाठ से संबंधित जो इसमें कुछ प्रश्न पूछे गए हैं उसके हम आंसर उत्तर देंगे, ठीक है। तुम्हारी बात, अब तुम तुम पर कौन कौन धौंस जमाता है और क्यों? अब आप पे घर में कौन धौंस जमाता है? आपके घर में आपकी मम्मी या आपके बड़े जितने भी लोग हैं वो आपके ऊपर धौंस जमाते हैं, या आपके बड़े भाई बहन वो आपके ऊपर धौंस जमाते हैं और अपना काम करवाते हैं, ठीक है। स्कूल में कौन धौंस जमाता है? स्कूल में स्कूल में मैं टीचर भी आपको काम करने के लिए बोलती है और जो क्लास का मॉनिटर होता है वो सबसे ज़्यादा धौंस जमाता है। क्यों? क्योंकि उसके ऊपर जो जो क्लास जो टीचर होता है वो जो आपके अध्यापक अध्यापिका है उन्होंने उस बच्चे के ऊपर ज़िम्मेदारी दी होती है, तो वो क्या करता है, ज़िम्मेदारी ज़िम्मेदारी को पूरा करने के लिए सब बच्चों पर अपनी धौंस जमाता है और अपना काम करवाता है। मन करता है चिड़िया बनकर चीची चूचू शोर मचाऊं। तुम्हारा मन कब चिड़िया बन जाने को करता है बच्चों? आपका मन भी करता है क्या कभी चिड़िया बनने का? बच्चों, हमारा मन कब करता है चिड़िया बनने का? जब हम चिड़िया को दूर आसमान में बहुत उड़ दूर दूर तक उड़ता हुआ देखते हैं तो हमारा दिल करता है काश हम भी चिड़िया होते तो हम भी चिड़िया के साथ साथ हम भी आसमान में ऊपर बहुत ऊंचाई तक उड़ पाते, ठीक है। अब देखो कौन कौन किस पर अकड़ जमाता है, कौन किस पर अकड़ जमाता है? आसमान में कौन अकड़ जमाता है बच्चों? सूरज अकड़ जमाता है। जंगल में शेर, नदी में मगरमच्छ या बड़ी मछलियाँ छोटी मछलियों पर धौंस जमाती हैं। खेल के मैदान में जो कप, कप्तान होता है वो कैप्टन होता है वो सब पर धौंस जमाता है। स्कूल में कौन जमाता है? मॉनिटर या स्कूल का टीचर आपके ऊपर धौंस जमा सकता है। घर में आपके बड़े भाई बहन या आपकी मम्मी आपके ऊपर धौंस जमा सकती है और बोल सकती है कि ये काम करो, ये काम करो, है ना बच्चों? अब देखो मूछ, इसमें देखो अलग अलग तरह की मूछ है ना, आप यहाँ पर मूछें भी बना सकते हैं। देखो ये ऐसे, ये रौबदार मूछ है और यहाँ पे कैसी मूछ बनाएँगे हम?
मोटी मूछ बना लेंगे, यहाँ पे मोटी मूछ बना लेंगे, यहाँ पे पतली वाली मूछ बना लेंगे, इनका नाम देंगे रौबदार, मोटी, पतली मूछ, ठीक है? ऐसे हम इनके नाम दे सकते हैं। तुम्हारे घर और स्कूल में किसका क्या काम करने का मन करता है? आप, आपका इसमें सूची लिखो, आपके अपने दोस्त का यहाँ पे नाम लिखना है और उसका क्या मन करने का करता है। किसी का आइसक्रीम खाने को मन करता है, किसी का खेलने के लिए मन करता है, किसी का मन डॉक्टर बनने का भी कर सकता है, किसी का मन साइंटिस्ट बनने का भी कर सकता है। तो यहाँ पे आप अपने दोस्तों के नाम लिखेंगे और उनका क्या क्या मन करता है ये आप इस पेज पर लिख सकते हैं, ठीक है बच्चों। अब ये देखो, सोचो और बताओ, सूरज आसमान में दौड़ क्यों लगाता होगा? अब आपको ये सोचना क्यों लगाता होगा बच्चों? क्योंकि उसको सारी जो सारा जो संसार है उसमें अपनी रोशनी पहुंचाने के लिए सूरज इधर से उधर दौड़ लगाता होगा। चिड़िया शोर क्यों मचाती हैं? चिड़िया शोर क्यों मचाती होंगी बेटा? चिड़िया शोर इसलिए मचाती होंगी कि वो अब अब एक दूसरे के साथ खेल रही होती है, वो कभी जब उनको कभी खतरे का आभास होता है तभी भी चिड़िया शोर मचाती है, वरना वो हम सबको सुबह उठाने के लिए चिड़िया चीची चूचू का शोर मचाती है, ठीक है। चंदा तारों पर अकड़ क्यों जमाता होगा? क्यों जमाता होगा जरा सोचो बच्चों। इसलिए जमाता होगा कि चंदा जो है आज वो बहुत बड़ा है और तारे छोटे छोटे हैं, तो जो चंदा है वो सब पर अपनी धौंस जमाता होगा, ठीक है। और दादाजी घर पे कैसे धौंस जमाते हैं? दादाजी घर में सारे अपने काम करवाने के लिए घर में सब पर धौंस जमाते हैं, ठीक है बच्चों। अब यहाँ पे कौन शोर कर रहा है? यहाँ पे बच्चे शोर कर रहे हैं, चिड़िया चिड़िया चूचू चूचू का शोर मचा रही है। ये है आपका ये चैप्टर है। और एक इसमें चैप्टर है पढ़ने वाला, जो हमने अभी हमने पहले पढ़ा नहीं है, मैं हमने मैंने जूम क्लास में भी आपको नहीं पढ़ाया है, इसलिए मैं अब आपको वो चैप्टर यहाँ पे पढ़ा रही हूँ। छोटा सा ही एक चैप्टर है, उसको पढ़ते हैं, ठीक है। सूरज और चांद ऊपर क्यों गए? मतलब इस कहानी का नाम क्या है? ये छोटी सी कहानी हमने जूम में भी नहीं पढ़ी थी, तो इसलिए मैं आपको अब पढ़ा रही हूँ। सूरज और चांद ऊपर क्यों गए? ऊपर क्यों गए बच्चों? देखो अब इस कहानी को पढ़ते हैं हम। बहुत समय पहले सूरज और चांद जमीन पर रहते थे। कहाँ रहते थे सूरज और चांद? सूरज और चांद दोनों जमीन में रहते थे। पानी उनका अच्छा दोस्त था। कौन था उनका अच्छा सा दोस्त? उनका दोस्त था पानी, ठीक है। सूरज और चांद का दोस्त कौन था? पानी था, ठीक है। वे अक्सर उससे मिलने आते थे। जो सूरज और चांद पानी से मिलने उसके घर आते थे, लेकिन पानी कभी उसके घर नहीं जाता था। जब मतलब सूरज और चाँद के घर पानी कभी नहीं जाता था, लेकिन चाँद और सूरज उससे मिलने उसके घर आते थे। तो एक दिन सूरज ने पानी से पूछा, तुम कभी हमसे मिलने क्यों नहीं आते? तो क्या बोला उसने? चाँद ने बोला, नहीं, सूरज ने बोला पानी से कि तुम कभी हमसे मिलने क्यों नहीं आते? पानी बोला, मेरा बहुत, मेरे बहुत सारे दोस्त हैं। मतलब पानी ने कहा, पानी में पता है ना आपको कितने सारे अलग अलग तरह के जीव रहते हैं। तो उसने कहा कि मेरे बहुत सारे दोस्त हैं, यदि मैं तुम्हारे घर जाऊंगा तो वो भी मेरे साथ आएंगे। यदि पानी ने कहा, यदि मैं तुम्हारे घर आता हूँ तो जो मेरे जो मेरे अंदर बहुत सारे जीव रहते हैं वो भी तुम्हारे घर आएंगे। ठीक है, उन सब के लिए तुम्हारे घर में जगह नहीं होगी। अब पानी ने ये बोला कि मेरे से तो बहुत सारे दोस्त हैं, बहुत सारे जो मेरे पानी में मेरे जीव रहते हैं, मैं यदि मैं तुम्हारे घर आऊँगा तो तुम्हारे घर में उनको रहने के लिए जगह नहीं होगी। सूरज ने कहा, मैं एक बहुत बड़ा नया घर बनवाऊँगा। तो क्या बोलता है सूरज कि मैं पानी, मैं तुम्हें अपने घर ज़रूर बुलाऊँगा और तुम्हारे लिए एक बहुत बड़ा नया घर बनाऊँगा। सूरज ने सचमुच एक नया घर बनाया। सूरज ने क्या बनवा लिया? एक बड़ा नया घर बना लिया जो बहुत ही बड़ा था। उसने पानी को इस नए घर में बुलाया। किसने बुलाया? सूरज ने अपने नए घर में पानी को बुलाया। पानी तरह तरह की मछलियों और उनके साथ रहने वाले दूसरे दूसरे जानवरों के साथ सूरज के घर पहुंच गए। कहाँ पहुंच गए? कभी मतलब जो पानी है मछली और अलग अलग तरह के जानवरों के साथ सूरज के घर पहुंचा। पानी ने बाहर खड़े होकर पूछा, मैं अपने दोस्तों के साथ अंदर आ जाऊं? तो पानी ने सूरज से क्या पूछा? क्या मैं अपने दोस्तों के साथ तुम्हारे घर में आ जाऊं? सूरज ने कहा, हाँ हाँ आ जाओ। पानी अंदर आया और कुछ ही देर में सूरज के घर में घुटने तक पानी हो गया। जैसे ही पानी अंदर आया, किसी के घर में पानी घुसता है तो पानी कहाँ गया? उस सूरज के घर में उसके घुटनों तक पानी भर गया। देखते ही देखते पानी सिर तक पहुँच गया। कहाँ? उसके मतलब सूरज के सिर तक पहुँच गया। मछलियाँ और पानी के तमाम जानवर सूरज के घर में इधर उधर घूमने लगे। जो मछलियाँ थी और जो उस पानी में अलग अलग तरह के जानवर रहते थे वो उसके घर में इधर उधर घूमने लगे। अंत में पानी इतना ऊंचा हो गया कि सूरज और चांद को छत पर जाकर बैठना पड़ा। तो क्या है, जब मतलब धीरे धीरे पानी अंदर आता रहा आता रहा तो वो कहाँ चला गया? सूरज के छत में तक पहुँच गया। चांद और सूरज को भाग करके छत में जाकर बैठना पड़ा। लेकिन थोड़ी देर में पानी छत पर भी आ गया। जब जैसी चांद सूरज छत में बैठे वैसी पानी भी क्या छत में आ गया, छत पर आ पहुंचा। अब सूरज चांद क्या करते, मतलब क्या करते वो, अब कहाँ बैठते? वे भागकर आसमान में पहुंच गए और सूरज और चांद दोनों कहाँ चले गए? आसमान में चले गए। आसमान उन्हें इतना पसंद आया कि वो वहीं रहने लगे। सूरज और चांद को आसमान इतना पसंद आ गया कि वो वहीं रहने लग गए और वहाँ से कभी नीचे नहीं, नीचे आए नहीं। और जो पानी है वो धरती में रह गया और सूरज और चांद आसमान में पहुंच गए। कैसी लगी बच्चों आपको कहानी?
मैं उम्मीद करती हूँ कि आपको ये दोनों कविता और जो ये कहानी है आपको पसंद आई होंगी और आपको बहुत, आपको ये रोचक लगी होंगी।